जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों अभी हम देखेंगे जो वुमेन्स टी ट्वेंटी लीग के अगला मुकाबला खेला जाएगा किसके बीच में, गुजरात वुमेन्स और यूपी वुमेन के बीच में। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो तो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। वहां पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है। यहाँ पे दोस्तों हम बात करेंगे, यहाँ जैसे कि आप ये मैच लो, इसको लेके अगर हम बात करेंगे तो पहले हम देखेंगे कि रेगुलर बेसिस का टीम। रेगुलर बेसिस का टीम कैसा होगा, जिससे आप विजन इलेवन जैसी एप्लीकेशन हो या फिर जो भी एप्लीकेशन हो जहाँ पे तीन प्लेयर मस्ट वाले होते हैं, वहाँ पे आप रेगुलर बेसिस का टीम लगा लोगे। अगर जिस भाई को dream11 पे खेलना है तो वो मैं फैब इलेवन ने एक अपडेट दिया कि आप वो वाली फीचर से भी यहाँ पे खेल सकते हो। यही एक रीज़न है कि ये मुझे एप्लीकेशन और भी बेहतर नज़र आ रही है, जहाँ पे आपको दोनों फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। रेगुलर टीम भी बना लो और या फिर आपको लगे कि नहीं मुझे ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर चाहिए, दस प्लेयर मुझे एक टीम का चाहिए, तो आप टेन वन वाले कॉम्बिनेशन के ऊपर भी क्लिक करके कंटेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद सेकंड इनिंग को लेकर हम बात करेंगे, जब पहला इनिंग कंप्लीट हो जाएगी टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम पे आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आपको सेकंड इनिंग का टीम चाहिए तो भी, या फिर इस मैच का फाइनल टीम चाहिए तो भी। अब यहाँ पे बात करें विनिंग परसेंटेज को लेकर, तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे यूपी की टीम फेवरेट होंगी और इसके विनिंग चांसेस आपको दिख जाएंगे तकरीबन से सेवेंटी परसेंट के आसपास। बात करूँ गुजरात वुमेन को लेकर, तो इसके विनिंग चांसेस आपको दिख जाएंगे थर्टी परसेंट के आसपास। पॉइंट्स टेबल पे बात करूँ दोनों टीम का पोजीशन को लेके, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा यूपी की जो टीम है वो आपको देखने को मिल जाएंगे नंबर तीन पे, छः में से तीन मुकाबला जीते हैं, तीन मुकाबला हारे हैं और छः पॉइंट है इनके पास। अगर हम बात करेंगे गुजरात को लेके, ये आपको दिखेंगे नंबर पाँच पे, सात में से दो मुकाबला जीते हैं, पाँच मुकाबला हारे हैं। अब अगर हम बात करेंगे दोनों टीम के लास्ट मैच को लेके, तो यहाँ पे गुजरात की जो टीम है वो लास्ट मुकाबला आरसीबी वुमेन के साथ हार के आ रही है, जहाँ पे गुजरात ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे वन एटी एट रन, डंकली सोलह की थी, वलवाडेट अड़सठ रन, एस मेघना इकतीस, गार्डनर इकतालीस, हेमलता सोलह और हरलिन दियोल बारह की थी। बात करूँ गेंदबाजी में, तो यहाँ पे किम गर्थ चार ओवर बत्तीस रन एक विकेट, गार्डनर तीन में अड़तालीस, एस राणा चार ओवर पच्चीस रन एक विकेट, तनुजा कन्वर तीन में पचास, हरलिन दियोल एक में दस और अश्विनी कुमार एक ओवर अठारह run zero wicket. Death over को लेकर बात कर लेंगे तो आपको गार्डनर दिख जाएंगी, स्नेह राणा दिख जाएंगी, कभी कभार आपको एक ओवर किम गर्थ का देखने को मिल सकता है।
बात करूं यूपी वॉरियर्स को लेके, वो लास्ट मुकाबला MI means Mumbai Indians women जो कि अभी तक अनबीटन थी उनको हरा के आ रही है। यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पे मुंबई इंडियंस वुमेन को इन्होंने एक सौ सत्ताईस रन पे रोक दिया था। गेंदबाजी में अगर हम बात करेंगे, गायकवाड़ चार ओवर सोलह रन दो विकेट, ग्रेस हैरिस दो में पंद्रह रन जीरो विकेट, अंजलि सरवनी दो में दस रन एक विकेट, पी चोपड़ा चार में पैंतीस रन जीरो विकेट, एक्लिस्टन चार ओवर पंद्रह रन दो तीन विकेट, दीप्ति शर्मा चार ओवर पैंतीस रन दो विकेट। डेथ ओवर को लेकर बात कर लें, एक्लिस्टन दीप्ति शर्मा आपको दिखेंगी। बल्लेबाजी में बात कर लूँ तो यहाँ पे देविका वैद्य एक रन की थी, हेली आठ रन, किरण नवगीरे बारह, तैला एमसीग्राथ अड़तीस रन, ग्रेस हैरिस उनचालीस, दीप्ति शर्मा तेरह, एक्लिस्टन सोलह की थी। अब यहाँ पे आइए हम देखते हैं दोनों टीम के बीच में कोई आपसी बैटल हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो जैसे ही आप ऊपर जाओगे आपको यहाँ पे गुजरात वर्सेज यूपी की शायद बैटल जो है यहाँ नंबर तीन, मैच नंबर तीन में देखने को मिलेगा, जहाँ पे गुजरात की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाई थी एक सौ उनहत्तर रन। एस मेघना चौबीस की थी, डंकली तेरह, हरलिन देओल छियालीस, सदरलैंड आठ, एस वर्मा नौ, गार्डनर पच्चीस, हेमलता इक्कीस, स्नेह राणा नौ रन। गेंदबाजी में बात कर लेंगे, दीप्ति चार ओवर सत्ताईस रन दो विकेट, एक्लिस्टन चार ओवर पच्चीस रन दो विकेट, तैला एमसीग्राथ दो ओवर अठारह रन एक विकेट, देविका वैद्य दो ओवर चौबीस रन जीरो विकेट, अंजलि चार ओवर तैंतालीस रन एक विकेट, गायकवाड़ चार ओवर तीस रन जीरो विकेट। बल्लेबाजी में बात कर लेंगे तो यहाँ पे एलिसा हेली सात की थी, श्वेता शेरावत पाँच रन, किरण नवगिरे तिरपन रन, तैला एमसीग्राथ जीरो, दीप्ति शर्मा ग्यारह, ग्रेस हैरिस उनसठ, सिमरन शेख जीरो, देविका वैद्य यहाँ पे चार की थी, एक्लिस्टन बाईस की थी। आपसी बैटल में किम गर्थ ने पांच विकेट ली थी, ध्यान रखिएगा, चार ओवर छत्तीस रन, तनुजा कन्वर चार ओवर उनतीस रन जीरो विकेट, गार्डनर चार में चौंतीस, सदरलैंड चार ओवर इकतालीस रन एक विकेट, स्नेह राणा दो में सोलह रन, उसके अलावा मानसी जोशी दो ओवर पंद्रह रन एक विकेट। अब यहाँ पे अगर हम वेन्यू को लेकर बात कर लेंगे तो मुकाबला होगा ब्रबोर्न स्टेडियम मुंबई में, जहाँ पे आपको एवरेज स्कोर 154 का देखने को मिल जाएगा। बैटिंग फ्रेंडली आपको विकेट देखने को मिलेंगे। अगर हम बात करें पेसर्स वर्सेस स्पिनर्स में तो यहाँ पे स्पिनर्स को अच्छा खासा मदद मिलता है। Top players at this venue based on last two years T twenty matches में एलिसा हेली दो मुकाबला खेली है, सेवेंटी सेवन का बैटिंग एवरेज है। हरलिन देओल तीन मैच में यहाँ पे चालीस का बैटिंग एवरेज है, गार्डनर तीन मैच छब्बीस का बैटिंग एवरेज, एमसी ग्राथ दो मैच पच्चीस का बैटिंग एवरेज, डंकली तीन मैच तेईस का बैटिंग एवरेज, देविका वैद्य दो मैच इक्कीस का बैटिंग एवरेज। गेंदबाजी में बात कर लेंगे, गार्डनर तीन मुकाबला पर मैच दो दशमलव सात विकेट, एक्लिस्टन दो मैच पर मैच दो दशमलव पाँच विकेट, दीप्ति शर्मा दो मैच पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट, किम गर्थ तीन मैच पर मैच एक विकेट, तनुजा कन्वर तीन मैच पर मैच एक विकेट, गायकवाड़ दो मैच पर मैच यहाँ पे एक विकेट। अगर हम बात कर लेंगे इकोनॉमी में तो सबसे ऊपर हमेशा की तरह एक्लिस्टन आपको दिख जाएंगी और अगर स्ट्राइक रेट के ऊपर हम ध्यान देंगे तो यहाँ पे आपको तीन ही प्लेयर का नाम देखने को मिलेगा, डंकली, टेला एमसीग्राथ और एस्ले गार्डनर। कभी कभार आपको यहाँ पे ग्रेस हैरिस का भी नाम देखने को मिल सकता है।
अब बात करूँ लास्ट के पांच टी ट्वेंटी मैच में एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर आपको देखने को मिलेंगे वन सिक्स वन का, एवरेज टोटल स्कोर आपको देखने को मिल जाएंगे वन फाइव फोर का। अगर हम टॉस का इम्पैक्ट को लेके बात करूँ तो लास्ट के पाँच में से यहाँ पे तीन दफ़ा जो टीम टॉस जीती है उसने पहले बैटिंग की है और रिजल्ट भी पाँच में से तीन दफ़ा उनके फेवर में गई है जो टीम पहले बल्लेबाजी की है। इसका मतलब ये टॉस जीतिए, बल्लेबाजी कीजिए, बोर्ड पे एक सौ साठ सत्तर के आसपास टारगेट लगाइए और सामने वाली टीम को उसके अंदर समेट दीजिए। अगर हम बात करेंगे दोनों टीम के बीच में लास्ट पाँच मैच को लेके, दोनों टीम जो लास्ट के पाँच मुकाबला खेले हैं वहाँ पे गुजरात की टीम दो जीती है, तीन हारी है, यूपी की टीम तीन जीती, तीन हारी है, दो जीती है, मतलब ओवरऑल दोनों की वही हाल है। आपसी बैटल में यहाँ पे यूपी की टीम मैच जीती थी तीन विकेट से, वो भी कह सकते हो हारा हुआ मैच ग्रेस हैरिस पलट दी थी। आइए अब हम देखते हैं अपना फैंटेसी का टीम। तो पहले हम देखेंगे रेगुलर टीम, इसके ऊपर आप ध्यान रखिएगा, आपका जो ये ग्रीन टिक दिख रहा है ना वो रेगुलर के ऊपर दिखेगा, उसका टीम देखते हैं। तो आपको यहाँ पे माई टीम्स के ऊपर जाके क्लिक करने होंगे। तो आपका टीम अभी कोई नहीं बना है तो आप क्रिएट टीम के ऊपर क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करोगे तो आपको विकेट के पीछे से एलिसा हेली को लेना है। बैटिंग में देखिए आप लोग यहाँ से तीन से छः आप मैक्सिमम बैट्समैन ट्राई कर सकते हो। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा यहाँ पे वलवार्डेट को, उसके अलावा डंकली को, फिर तीसरा जो आपकी पिक बनेंगी वो दियोल, ग्रेस हैरिस और किरण नवगिरे में से आप किसी एक को ट्राई कर लीजिए। मैं अभी चलता हूँ ऑलराउंडर सेक्शन में। मैं गार्डनर लूँगा, तहिला से ग्रात लूँगा, दीप्ति शर्मा लूँगा, फिर आप यहाँ से किम गर्थ को लेके जा सकते हो। आपसी बैटल में पाँच विकेट इन्होंने ली थी। बॉलिंग से बात कर लेंगे तो मैंने यहाँ पे गायकवाड़ को लिया हुआ है, एक्लिस्टन को लिया हुआ है। तीसरा मैं अभी फाइनल नहीं किया हूँ, तनुजा कन्वर या फिर अंजलि सरवानी में से मैं किसी एक को लेके जाऊँगा। अभी मैं यहाँ पे अपने टीम में अंजलि को जगह दिया हुआ है क्योंकि मैं यूपी फेवरेट टीम बना रहा हूँ। अब लास्ट प्लेयर के तौर पे आपके पास ऑप्शन है दियोल, ग्रेस हैरिस, किरण नवगिरे। अभी के लिए मैंने ग्रेस हैरिस को अपने टीम में जगह दिया हुआ है। बात करूँ फाइनल टीम प्रीव्यू को लेके तो हमारे फाइनल टीम में होंगी एलिसा हेली विकेट के पीछे से, बैटिंग में वलवार्डेट, डंकली, ग्रेस हैरिस, उसके अलावा ऑलराउंडर से होंगी एस्ले गार्डनर, तेलियाम से ग्राथ, दीप्ति शर्मा, किम गार्थ, बॉलिंग से होंगी आर गायकवाड़, एक्लिस्टन और अंजलि सरवानी। बात करूं कैप्टन वीसी को लेकर तो मैं आपको पांच प्लेयर रिकमेंड करूंगा, गार्डनर, दीप्ति शर्मा, एक्लिस्टन, उसके अलावा तहलिया ग्राथ और यहाँ पे एलिसा हेली। इनके जगह आप चाहो तो वलवार्डेट को भी लेके जा सकते हो। अभी मैंने अपनी स्मॉल लीग की टीम में कैप्टनसी का भार सौंपा है यहाँ पे दीप्ति शर्मा को, वीसी मैंने बनाए हैं एक्लिस्टन को। बाकी टॉस के बाद भी हम डिसीजन ले सकते हैं। फिर दोस्तों हम रेगुलर के बाद क्लिक करेंगे टेन वन के ऊपर। तो जैसे ही आप टेन वन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो ग्रीन वाली टिक इसके ऊपर थी वो अब आ जाएंगी इनके ऊपर। इनके ऊपर आने के बाद आपको क्रिएट टीम के ऊपर चले जाना है। अब देखिए आप एक से आठ विकेट कीपर लेके जा सकते हो जो कि dream11 में है। फिर आप बैटिंग में बात कर लोगे तो आप यहाँ पे भी जो है अपने टीम में एक से आठ बैट्समैन रख सकते हो, फिर ऑलराउंडर में भी आप एक से आठ रख सकते हो, बॉलर में भी आप एक से आठ प्लेयर लेके जा सकते हो। तो विकेट के पीछे हम एलिसा हेली को लेके जाएंगे।
बल्लेबाजी में हम यहाँ पे वोल्वार्ड्ट, ग्रेस हैरिस, डंकली को लेकर जाएंगे। ऑलराउंडर से हम लेकर जाएंगे गार्डनर को, तेजी एम सी ग्राथ को, दीप्ति शर्मा को और किम गर्थ को। बॉलिंग से बात कर लूँ, एक्लिस्टन को हम लेकर जाएंगे, उसके अलावा आर गायकवाड़ को लेंगे और लास्ट प्लेयर जो हमारी वहाँ पे थी अंजलि सरवानी, उनके जगह या तो मैं जाऊँगा स्नेह राणा के साथ या फिर मैं जाऊँगा अपने टीम में लेके हरलीन दियोल को। तो अभी के लिए मैंने दियोल को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। तो dream11 हो या फिर माई फाइव इलेवन की टेन वन कॉम्बिनेशन वाली टीम हो, उसमें आप लोगों को कुछ ऐसा टीम ट्राई कर लेना है, बस एक ही चेंज करना है। यहाँ पे आपको अंजलि के जगह पे ट्राई कर लेना है दियोल को या फिर स्नेह राणा को। कैप्टन बीसी सेम रहेंगी हमारी, अभी यहाँ पे कैप्टन रहेंगी दीप्ति शर्मा, वीसी रहेंगी हमारी एक्लिस्टन। बाकी टॉस के बाद अगर मेरी टीम में कोई बदलाव होता है तो उसका अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। और जो दोस्तों आप लोग कल मैसेज किए थे कि राजा भैया आप dream11 का भी टीम शेयर कर दीजिए, क्यों नहीं करते हो, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा जब भी हम टेन वन वाला कॉम्बिनेशन का टीम शेयर करेंगे, जो कि मैं आपको टीम देने के नीचे लिख दूंगा कि ये टेन वन कॉम्बिनेशन का टीम है, ये दोस्तों आपका हमेशा dream11 का ही टीम होगा। प्लस ये आप माई फाइव इलेवन पे टेन वन कॉम्बिनेशन में जाकर लगा सकते हो। जो मैं आपको रेगुलर बेसिस का टीम दूंगा, टीम के नीचे मैं लिख दूंगा रेगुलर बेसिस का टीम है ये। उसको क्या करना है आप लोग को, जो भी एप्लीकेशन हो, चाहे आप विजन पे खेल रहे हो, चाहे आप स्पोर्ट्स पे खेल रहे हो, चाहे आप चॉइस इलेवन पे खेल रहे हो या फिर इलेवन चैलेंजर्स हो, जहाँ कहीं भी खेल रहे हो, वहाँ पे आपको रेगुलर बेसिस का टीम के साथ चले जाना है।